नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मेरा नाम Chandu Jain है। आज मैं आपको कहानी सुनाता हूं भारत के एक ऐसे राजा की जिसने यूनानियों को घुटनों पर ला करके खड़ा कर दिया था। यह राजा कोई और नहीं, भारत का पहला ऐतिहासिक राजा कहलाने वाले चंद्रगुप्त मौर्य की है और इनके गुरु हुआ करते थे आचार्य चाणक्य। यह चाणक्य वही हैं जिन्हें कौटिल्य के नाम से जानते हैं, विष्णुगुप्त कहते हैं, खंडदंत कहते हैं और इन्होंने राजनीति विज्ञान के महत्वपूर्ण ग्रंथ अर्थशास्त्र की रचना की थी। तो क्या थी यह घटना, थोड़ा सा जानिए का प्रयास करिएगा। घटना घटित हुई भारतीय इतिहास में 305 ईसा पूर्व में। यह घटना उस समय घटित हुई जब भारत में चंद्रगुप्त मौर्य शासन कर रहा था। उस समय यूनान का राजा था सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर चाहता था कि भारत की मैं कमजोर राजनीतिक स्थिति का लाभ उठाकर भारत पर अधिकार कर लेता हूं, इसलिए सेल्यूकस 305 ईसा पूर्व में अपने पूर्वज सिकंदर की तरह भारत पर आक्रमण करता है। लेकिन उसे यह नहीं पता था कि उस समय की परिस्थितियां अलग थी और अब भारत की राजनीतिक परिस्थिति बिल्कुल अलग है। 305 ईसा पूर्व में भारत में भयानक युद्ध हुआ जिसमें चंद्रगुप्त मौर्य ने सिकंदर को सेनापति के रूप में स्थापित सेल्यूकस निकेटर को बुरी तरह पराजित कर दिया। सेल्यूकस निकेटर इस युद्ध में हार जाता है। हारने के बाद सेल्यूकस निकेटर चंद्रगुप्त से कहता है, माई बाप गलती हो गई जो मैंने आपके ऊपर आक्रमण कर दिया। मेरे चार प्रांत है, कांधार है, ठीक है, हेरात है, बलूचिस्तान है, ये मैं आपको दे रहा हूं। क्या ये बात क्लियर हो गई? काबुल, कंधार, हेरात और बलूचिस्तान मेरे चार महत्वपूर्ण प्रांत हैं, मैं आपको दे रहा हूं, माई बाप गलती हो गई। चंद्रगुप्त ने कहा ठीक है, मंजूर है, संधि कर लेते हैं। संधि हुई, चार प्रांत सेल्यूकस ने जो है वह चंद्रगुप्त मौर्य को दे दिए थे। इसके बाद चंद्रगुप्त मौर्य से सेल्यूकस ने अपनी पुत्री हेलेना या कार्नेलिया का विवाह भी संपन्न किया। यह वही सेल्यूकस निकेटर है जिसने मेगस्थनीज नाम के राजदूत की नियुक्ति चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में की। मेगस्थनीज भारत आता है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में रहा और भारत यात्रा का वर्णन इंडिका नाम की किताब में करता है। इंडिका ग्रंथ वर्तमान में उपलब्ध नहीं है। कैसी लगी आपको यह कहानी? तो ऐसे थे हमारे भारत के महान राजा चंद्रगुप्त मौर्य जिसने यूनानियों को पराजित कर दिया था। इतिहास विषय के Online Course खरीदने के लिए आज ही डाउनलोड करिए Kavya Classes Kota का मोबाइल एप्लीकेशन या फिर हमारी हेल्पलाइन नंबर double eight zero two zero six zero nine five two पर संपर्क करिए। जय हिंद, जय भारत। मेरा नाम Chandu Jain है। इसी तरह के वीडियो के लिए लाइक शेयर Subscribe करिए हमारा चैनल। जय हिंद, जय भारत।